नमस्कार दोस्तों मैं अभी नास कुमार हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे डियभी है स्कूल का क्लास्टू का कंप्यूटर का फर्स्ट चेप्टर देखिए जिसका नाम है हेलो कंप्यूटर्स फर्स्ट चेप्टर का क्या नाम है हेलो कंप्यूटर्स इसमें देखिए क क्या क्या पढ़ना है chapter outline यानि कि chapter का रूप रेखा sizes of computers यानि computer के size के बारे में पढ़ना है minors in class और class में क्या minor होना चाहिए हम सब का उसके बारे में पढ़ना है sizes of computers यानि computer के size there are different types of computers यानि कि होते है different types होते हैं of computer computer के there are मतलब होते है different types या लंग-लंग परकार होते है different types होते है of computer as computer computer के different types होते है some are big computers कुछ होते हैं बड़े computers ए हम आगर देखे दिस इज अंजली यह अंजली है इस चितर में उसके बारे इस इज अंजली यह अंजली है सीज वरकिंग वह काम कर रहे है वह वर्क कर रहे है ओने डेक्स्टप कम्प्यूटर एक desktop computer पर at her home यानि कि अपने घर पर a desktop computer is placed on a desk एक desktop computer को place किया जाता है यानि रखा जाता है on a desk एक desk पर देख सकते हैं एक desk पर रखा गया है desktop computer को a desktop computer is also called a personal computer और PC एक desktop computer को भी कहा जाता है एक personal computer एक desktop computer को एक personal computer भी कहा जाता है और PC कहा जाता है shortcut में PC इसी यानि कि P से personal और C से computer क्या है personal computer short qad me PC का जाता है knowledge की the first desktop और PC पाहला desktop या PC का लटेएर वाज इन्भेंटेड भाहला desktop या PC का सकते है प्रस्म कंप्यूटर काल जी स्कोशकर कहा गया अल्टेएर वाज इन्वेंटेड उससका कर खोज किया गया था इन 1974 1974 में पर्ष्ट डेक्टप कंप्यूटर या पीसी जिसको कहा गया था अल्टेयर उसका इन भेंट किया गया था 1974 में चाहते हैं नेक्स पेज पर अगला पेज दो पेज एक साथ है इसको मैं जूम करके पहले इसको पढ़ाता हूं उसके बाद पिर पढ़ाऊंगा किया से जूम करते हैं आप फिर कि जूम हो गया ऑ फोल कंप्यूटर लुक मतलब दिखाई देता है युकए Maar आप carry कर सकते हैं मतलब ले जा सकते हैं देम यानिका उनको यानिकी small computer को with you अपने साथ यानिकी small computer को अपने साथ आप ले जा सकते हैं you can carry आप carry कर सकते हैं देम यानिकी उनको with you अपने साथ यानिकी छोटे computer को small computer को अपने साथ आप ले जा सकते हैं Mr. Ramanujam is traveling in a train Mr. Ramanujam travel कर रहे हैं एक train में यानि कि एक train में सफर कर रहे हैं Mr. Ramanujam He works वह work करते हैं while traveling also यानि कि जब वह travel कर रहे हैं तब भी वह work करते हैं यानि कि सफर के दवरान भी वह work करते हैं जब वह travel कर रहे हैं यात्रा कर रहे हैं सफर कर रहे हैं तब भी वह काम करते हैं He uses वह use करते हैं वह up you करते हैं His small computer अपना छोटा computer यूज करते हैं सब कमपूटर को कहा जाता है Some computers are very small कुछ computers बहुत छोटे होते हैं You can carry तुम carry कर सकते हो या आप carry कर सकते हैं जियारी माझों को बहुत छोटे computer को In your pocket अपने pocket में तुम carry कर सकते हो तुम अपने pocket में ले जा सकते हो and hold them in your hand और उनको रख सकते हो अपने हाथों में उसको अपने हाथों में धारन कर सकते हो ले जा सकते हो they are called वे सबको कहा जाता है handheld computers handheld computers कहा जाता है और pocket PCs या pocket PC कहा जाता है knowledge key the first pocket PC पहला pocket PC called the palm मतलब पहला पॉकेट PC को कहा गया था पाल्म कहा था और जिसका खोज किया गया था in 1992 में पहला पॉकेट PC में इन्वेंट किया था जिसका नाम कहा जिसको कहा गया था पाल्म पी एलम आगे देखिए tablet computer यह देख सकते हैं यह tablet computer है और यह पॉकेट PC है tablet computer और टैबलेट एक tablet computer या tablet is mobile computer मतलब होता है एक mobile computer होता है इस लार्जर यह बड़ा होता है दैना पॉकेट PC एक पॉकेट PC से बड़ा होता है इस हज टाच अ स्क्रीं इसमें एक टाच अ स्क्रीं होता है और इस उपरेट किया जाता है इसे ऐसे और nyजर के यह तो यह पॉकेडर केड़ तंड मतलब यह करने के बजाए इस एसे अब600 को तश्रे जाएड़ उस टापारिस करके operate किया जाता है ले बेस्ट इग्जामपल इज आईपाइड मतलब सबसे अच्छा उदाहरन है आईपाइड तो रहा देटेश टेबलेट एपल आईपाइड-2 इसमें का लेटेश टेबलेट अब तो और इटेश लेटेस आघ्या होगा आगे देखिए do the following मतलब करो निमली खित को टिक टिक लगाएं the PC cross the tablet circle यानि की PC पर इस तरह से सही का निसान लगाना है tablet पर cross का निसान लगाना है और laptop पर ऐसे circle करना है इसमें देखिए किया गया है PC पर देखिए सही का निसान लगाया गया है और tablet पर cross का निसान लगाया गया है और यह देखिए कि लैप्टोप पर इस तरह से circle किया गया है और इसके अब चलते हैं अगला page पर यह देखिए computer etiquette नहीं कि computer sister 4 this is a computer class यह एक computer class है देख सकते हैं यह computer class है there is silence in the class यानि कि silence होता है in the classroom classroom में classroom में सांती होता है the students can learn students सीख सकते हैं in silence silence में यानि कि सांती में जहां सांती रहेगा उसमें सीख सकते हैं we should not make noise हम लोगों को आवाज नहीं करना चाहिए make noise मतलब हला करना हला नहीं करना चाहिए in the classroom classroom में it is difficult यह कठिन होता है to study तब अध्यन करने में difficult होता है तब हला गुला करने से study करने में difficult होता है कठिनाई होता है इना noisy classroom यह नहीं कि हला वाला classroom में study करने में difficult होता है नेम आज स्टूडेंट एक स्टूडेंट का नाम बताएं of your class अपने class का who talks a lot जो बात करता हो बहुत ज़्यादा आप लोग अपने class का कोई स्टूडेंट का नाम लिख दिजेगा जो ज़्यादा बात करता हो आगे देखें name a student एक student का नाम बताएं of your class अपने class का who is usually quite जो समानित quite हो मतलब सांत रहता हो यह देखिए इसमें लिखा हुआ है राज आप अपने हिसाब से अपने classroom में जो लड़का सांत रहता हो उसका नाम लिख दिजेगा आगे देखिए this is a classroom यह एक classroom है a teacher is teaching एक सिच्छक पढ़ा रही है सिच्छक टीच कर रही है the students छात्रों को the students are listening students यानि कि सुन रहे हैं to the teacher teacher को one student is talking एक student बात कर रहा है in the classroom classroom में he is not a good student वह एक अच्छा student नहीं है वह एक अच्छा छात्र नहीं है he should listen उसे सुनना चाहिए to the teacher teacher को carefully ध्यान पुर्वक carefully सुनना चाहिए students who listen छात्र यानि कि students जो सुनते है to their teacher अपने teacher को अपने सिच्छक को learn more मतलब सीखते हैं ज्यादा जो students अपने teacher को सुनते हैं वो सीखते हैं ज्यादा सीखते हैं this is सुधीर यह सुधीर है he always talk वह हमेशा बात करता है when the teacher teaches जब शिच्छक पढ़ाती है तो वह हमेशा बात करता है teacher ask him a question teacher पूछती है उससे एक question एक question पूछती है do you think he knows the answer क्या तुमको लगता है कि he knows the answer वह जानता है answer yes या no तो यहाँ पर होगा है no क्योंकि वह हमेशा जब teacher पढ़ाती है तो वह हमेशा बात करता है तो वह answer नहीं बता सकता है करतें नेक्स्ट पेज़ पर तो यह अगला पेज़ है look at these students देखो यह सब अस्टुदेंट को यह सब अस्टुदेंट को देखो they are going with jar है to the computer room computer room में they are going in a straight line वे जा रहे है in a straight line यानि कि सीधी रेखा में सीधी लाइन बना कर बिल्कुल जा रहे है they are good students वे अच्छे अस्टुदेंट है good students walk in line अच्छे अस्टुदेंट वाक यानि चलते है in line, line में चलते है this is a computer class यह एक computer class है the students are working students work कर रहे है यहीं काम कर रहे है संदीप is running संदीप दोर आ है in the computer room computer room में देखें संदीप है यह दोर आ है computer room में he did not see the mouse वह नहीं देखता है the mouse, mouse को the mouse slipped and fell on the floor mouse slipped किया and fell और गिर गिया on the floor, floor पर देख सकते है mouse slipped किया और floor पर जमीन पर गिर गिर गिया the teacher punished संदीप teacher punish करती है संदीप को teacher संदीप को दंड देती है संदीप प्रोमिस्ट संदीप ने प्रोमिस्ट किया वादा किया never to run मतलब कभी नहीं दोड़ने का in the classroom आगे दखें एक से साइजेज है think and answer सोचो और answer दो दखें हम answer लिख दिये है say yes or no यानि कहो yes or no computer are found computer पाया जाता है in many sizes यानि बहुत सारे sizes में ये सही है इसलिए हम yes लिख दिये है laptop are big computers laptop होते हैं बड़े computer ये गलत है laptop बड़े computer नहीं होते हैं इसलिए no लिखे हैं laptop छोटे computer होते हैं handheld computers are very big and heavy handheld computer बड़े होते हैं और भारी होते हैं ये गलत है इसलिए हम नो लिख दिये हैं अगला पेज़ पर यह देखिए नेक्स्ट पेज है इसलिए अध्यान करना पढ़ना इन्हें नवाईजी क्लास में क्लास में पढ़ना असान है गलत है इसलिए नो लिखे हैं अस्टुडेंट्स करते हैं अच्छा इफ देख सुनते हैं तो देटीचर अपने टीचर को यह सही है इसलिए लिख दिए हैं अगला कुछन देखिए कुछ नमर भी फिल यानिकी भरे इन दब्लैंक यानिक खाली अ दिखा जाता है लाइक ब्रीफ केस एक ब्रीफ केस के जैसा कॉन कॉंप्रेटर दिखा जाता है तो लैप्टूप कम्प्रेटर इसमें हम लैप्टूप भर भी हैं आगे देखिए एटीज मतलब है तूर स्टडी अध्यनकरना इन न्युक्रास नाजी क्लास में यानिक हला पढ़िए बूलावाला क्लास में तो क्या है तो डिफिकल्ट है इसलिए इसलिए कटी में होता है आगे देखिए अच्छे चलते हैं कि इन मात नाइवा चलते हैं यह जए लाइन के थिए Ooh जैंस एधी अगल चात्र जो सुनते हैं पने टीचर उपने लृर्न सिछिकंगे स्वाओ impactingocks को नाखत इसे ड़स्ट फ्री रखता है यह फिरी इसमें भर दिया गया है आगे देखिए कोछ नमर सी है मैच The Column को मिलाएं फर्स्ट लुक्स दिखाई देता है लाइक ब्रीफ के से जैसा इसमें क्या होगा लैप्टोब स्थ क्या होगा कि इसने आपका यह मिला जीजेगा करीबना हाठ में कर सकते हैं किसको रूण हैंच के शाज के श्चक करेंगे का सकते हैं हाज लों कि अमक्रीन के अब यहां सब्सक्राइब के शौना o में की दोकूल होता है कि उसके स Sn怎么 की ओर नहीं होता है तो आमगा अगर aquest में तो आपका टच तपर खोल करके टाच करके हम लोग यूज़ करते हैं तीसरा किया हुआ ए फॉर्ट नमबर फॉर्स्ट पॉकेट पीसी या पका यह होगा फॉर्ट का भी पाल में फाला पाफ पॉकेट पीसी क्या था पाल में इस तरह से एक समाप्त हो गया चैप्टर भी समाप्त हो गया प्रैक्ट्र प्रैक्टिस धिया गया है यादि कि करियेगा जिससे बहुत प्रैक्टिस लगा चेक आउट यानिक प्रकार के कंप्यूटर के प्रकार को चेक आउट करें लाइपस के लिए में देखिए क्या दिया गया नेभर टॉक कभी बात न करें इन दा क्लास रूम क्लास रूम में और या या यू विल नोट तू वी एवल तू लर्न या आप सच्छम नहीं होंगे तू लर्न सीखने में क्लास और या इससे क्या होगा क्लास डिस्टर्ब होगा नेभर रन कभी दोड़े नहीं इन दा कंप्यूटर रूम कंप्यूटर रूम में तो आप क्या करेंगे ब्रेक तोड़ देंगे कुछ चीज फीचर के लिए क्या नोट है देखिए हे शो डिफरेंट टाइपस अव कंप्यूटर को दिखाएं तो मणों टीकर के लिए है उल्सोडे बताएं उनको कहें उनसे ऑगले क्या संपने मिलते है इस तरह से चेप्टर आपका समाप्त हो गया चली मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए चेप्टर के साथ अगला चेप्टर हम लोग पढ़ेंगे वीडियो देखने के लिए थैंक्यू